आपका स्वागत है यह ऐसा प्रोड़क्ट है जो आपके बच्चे की लर्णिंग को टॉप क्लास बनाता है एक नए लेवल तक पहुंचाता है तभी हम लोगों ने इसकी थीम जो रखी है वो एक्जाम के साथ भी है और एक्जाम के बाद भी क्यूं है यह थीम क्यूंकि आज कर जो मार्किट में प्रोड़क्ट हैं वो या तो आपको एक्जाम के साथ वाली एजुकेशन देते हैं यानि नर्सरी से लेके बारवी तक या कुछी सबज़क्ट की एजुकेशन देते हैं या फिर जो एप्स हैं वो आपको कुछ स्किल के थोड़े बहुत कोर्स देते है जो enhance करता है आपके सोचने का तरीका, आपके बोलने का तरीका, आपकी communication style, पर हमने आपको जो product दिया है, जिसको हम बड़ा business junior कह रहे हैं, इसमें ये दोनों का मिश्रण है, तो आपको school की education जो बहुत important है, हम उसको भी आपको एक बड़े ही engaging और interactive तरीके से समझाएंगे, और जो school के बाद की education होती है, उसको भी हम बहुत ही अच्छे तरीके से, ऐसी skills हम बच्चे में develop करना चाते हैं, कि आगे चल कर, वो competition को face कर सके, भीड में पीछे ना रहे जाए, हर चीज में आगे रहे, अपना जो उसको अपना, अपनी बात रखना आए, ये बहुत important है, क्यों बड़ा business junior product में है क्या, तो अब मैं आपको एक quick demo देना चाहूंगी, कि इसके features, क्या-क्या है, मैं आपको इस app का एक tour दूँगी, इस learning platform में 50,000 से ज्यादा के modules है, videos है, 3D, 4D, 2D animation के साथ, इसमें आपको quizzes मिलती है, इसमें interactive sessions है, इसमें 10,000 से जादा games है, इसमें geography में map work सम करने के लिए पूरी sheets है, real life videos से आपको पढ़ाई कराई गई है, fully solved NCRT books के सवाल और उनके जवाब है, दसवी के लिए toppers की answer sheets है, ताकि आप board में सही जवाब लिख सको, अच्छे number ला सको, history समझाने के लिए history की timeline बना दी है, बोरिंग तरीके से history नहीं समझनी पड़ेगी दसवी के लिए sample papers भी है, एक लाग practice questions है हमारे practice section में, और ask a doubt feature है, अगर बच्चे को doubt होता है तो वो doubt भी पूछ सकता है, और हमने कुछ इसमें special content भी डाला है, ऐसे बच्चों के लिए जो dyslexia से सफर करते हैं, dyslexia एक learning disorder है, तारे जमीन पर आपने देखी होगी, उसमें इस लिखने और पढ़ने में थोड़ी तकलीफ होती है, तो उनको लिए content जो होता है, पढ़ाई special तरीके से होती है, जाधा visualization के साथ होती है, audio visuals का बहुत यूज होता है, तो ये भी हमने special content device किया है, ऐसे बच्चों के लिए, अब इस app के एक खासियत है, कि आप हमारा content online भी दे कराना चाती हूँ, तो आप देखेंगे, अगर मैं home पे जाओ, सबसे पहले, तो हमने अपने app को तीन भागों में बाट के रखा है, आप अगर यहाँ इस menu बार पे देखेंगे, तो आप देख सकते है, study, practice, study खोलते है, study actually खोल जाता है, practice और performance, ये हमारे app के तीन main pillars है, ती अगरी भी class खोलते है, आप देख सकते हैं, ये तीन भाग, ये तीन pillars आपको एकदम आप के बीच में दिखेंगे, study जो part है, जो study वाला section है, इसमें सब कुछ जो आपकी पढ़ाई से related है, आपको मिलेगा, इसमें high quality animated content है, और सारे बाकी के features हैं, जैसे जो मैंने आपको बत हैं, study section में आपको सिरव एक चीज करनी है, आपको menu से, जब आप अपना class चूज करते हैं, आप किसी भी जब subject में जाएं, आपको अपना board चूज करना है, और अपनी किताब चूज करनी है, उस board की जो आप पढ़ते हैं, उस subject के लिए, जैसे यहाँ पर मैं board CBSE चूज कर र 3,000 से ज्यादा publishers, 3,000 से ज्यादा publishers की किताबें इसमें map करी हुई है, तो definitely आपका जो भी content है, जो आप पढ़ रहे हैं, आपको इसमें मिलेगा ही मिलेगा, in fact उससे कई ज्यादा मिलेगा अगर आप देखना चाहें कि दूसरे publishers ने क्या chapters डाले हैं आपके subject में, अभी जैसे मैंने default to use करा हुआ है यहाँ पे, तो ये तो हो गए आपका study का part, जब study के part से अगर हम पीछे जाएं, तो अगला part जो है वो आता है practice का part, अब practice में क्या है, practice session में आपके पास एक लाख से भी ज्यादा questions का question bank है, आप अपने जो भी आपने chapters पढ़े, जो भी subject पढ़ा, chapter भी choose कर सकते हैं, अपनी practice करते वक्त, जैसी आप select करते हैं chapters, वो एक random quiz के form में, एक format ले ले लेता है और आपको questions दिखाता है, इससे बच्चा जितनी चाहे उतनी बार practice कर सकता है, अगर मैं civics खोलूं, अभी जैसे मेरे सामने civics है, मैंने इसमे chapter 1 चूज किया, chapter 2 भी चू आने शुरू हो जाएंगे, आप देखरों, यहाँ पर time limit भी मेरी शुरू हो चुकी है, और मैं इसका जवाब दे रही हूँ, अगर मैंने इसका जवाब दिया, submit करा, इसके जवाब के बाद मैं next question पर पोचती हूँ, मैंने उसको select कर लिया, मैं फे तीसरे पर जा रही select, अभी मैं submit कर रही हूँ बीच में इक quiz, अब जैसे मैंने submit करी quiz बीच में, अब आप देखेगा मेरा overall subject performance कैसे आया, वो एकदम मुझे दिख जाता है, तो मैंने attempt 5 question किये, जिसमें से 4 सही थे और 1 गलत था, तो यह मेरा subject-wise performance का एक graph आ गया, नीचे मेरा chapter-wise performance का graph भी आ गया यह मेरा एक subject performance review, एक analysis आ जाता है test का मेरा इस practice section में, अगर मैं चाहूँ इस test को दुबारा देखना तो review test में भी मैं जाके इसको दुबारा देख सकती हूँ, और मैं देख सकती हूँ कौन सा मेरा सवाल गलत था, क्यूं था, और उसके बाद मैं आगे के questions को भी answer कर सकती हू तो यह practice में बहुत ही फाइदा है, इसमें test report साथ में आ जाती है, जिसमें मुझे पता चलता है कि मैंने कैसा perform किया है, अब अगला, जो हमारा तीसरा pillar है, हम उस पे आ जाते हैं, वो है performance, मैं performance पे click करती हूँ, तो performance में आप देखेगा, यह हमारे 3 parts खुलते हैं performance में, एक है analysis, एक है track record और एक है suggestions, तो performance में क्या है, उसको पहले analysis वाले part में, overall performance दिख जाती है माबाब को, कि बच्चे ने कैसा perform किया है subject में, और फिर chapter wise performance यह subject wise performance होती है, यह जो performance है, यह directly आपके practice questions से linked है, तो जितने ज्यादा आप practice questions करोगे, उतना ही आपकी performance के बारे में पता तो जैसे मैंने पहले दिखाया था, यह मेरी performance थी, मैंने जितने questions civics में attempt किये, यह मेरी subject wise performance है civics की, अब मुझे अगर track record देखना है, यह मेरे हर test की report देता है, basically बच्चे ने जो भी test दिया होगा, वो माम आपको दिखेगा कि बच्चे ने वो test कब दिया है, date, time, उस सब कि बेसिकली बच्चा जूट नहीं बोल सकता कि मैंने यह test दे दिया, ममी, मुझे इतने marks मिले थे, क्योंकि exactly आपको पता चलेगा, कि बच्चे ने कब यह test दिया है, तो यह हो गया track record, और यह है suggestions, यह कुछ interesting तरीके से थोड़े emojis के साथ, हमने अपने app में डाली है, suggestions में देख सकता है, अभी हम civics की देख रहे हैं, ऐसी हम English की देख पाएंगे, geography की देख पाएंगे, यहाँ पे अभी आपको no suggestions देख रहे हैं, क्योंकि मैंने कोई practice question attempt ही नहीं किया था, तो यह एक performance का pillar है, जो parents को बहुत help करता है, बच्चे की progress देखने के लिए, उनको पता चल करके कहां उसके weak areas, कहां आपको वो report नहीं मिलती, इसमें आपको कम से कम वो report एकदम सामने दिख रही है, जिससे आपको पता चल रहा है, कि आपका बच्चा exactly कैसा perform कर रहा है, कहां उसको improvement की जरुत है, और कहां वो actually बहुत अच्छा है, तो यह थे हमारे app के 3 main pillars, जो मैने आपको समझाए, तो यह था हमारा exam के साथ भी का section, इसमें एक और section जो जुड़ेगा वो होगा exam के बाद भी का section, और इसको हमने दो parts में divide किया है, एक future ready skills, क्या होती है future ready skills, जो बच्चे को मानसिक तरीके से तयार करती है, जो इतना competitive दुनिया है, उसमें shine करने के लिए, ज इसमें आपको problem solving attitude कैसे बनाना है, conflict लडाई, ऐसी situation को कैसे manage करना है, आगे चलके teams में आप कैसे काम करोगे, पूरी मानसिकता बदल जाती है अगर बच्चे को पहले से ही इन सब skills की training मिलती जाए, और दूसरी और जो हम सिखा रहे हैं वो है entrepreneurship क्योंकि entrepreneurship में हम माहिर हैं, और बच्चे को बच्पन से ही entrepreneurship mindset build करना सिखाया जाए, तो बच्चे का outlook बहुत बदल जाता है चीजों की तरफ, वो सिरफ job लेने के लिए ही नहीं पड़ता, वो job बनाने के लिए पड़ता है, तो पूरा entrepreneurship का एक curriculum है, जिसमें उसको उसके basics, finance के basics समझाए है, branding क्या होती है, marketing क् skills होती है entrepreneurship में, go to market strategy क्या होती है, लोगों की idea कैसे लोग generate करते हैं, तो एक पूरा holistic approach, कहते हैं na 360 degree development approach हमने बच्चे के लिए use की है, इस app में तभी हम इसको exam के साथ भी और बाद भी का हमने tagline चूज की है, क्योंकि साथ तो बहुत लोग ने भा रहे हैं, बाद में लोग छो